कल से यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडियेट की परिक्षा हैं शुरू हो रहे हैं इस बार पच्पन लाग से जादा चात्र परिक्षा में चामिल हो रहे हैं परिक्षा को नकल विहिन बनाने के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने पूरी तैयारी कर दी है यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडियेट परिक्षा को लेकर तैयारी पूरी है नकल विहिन परिक्षा को लेकर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अलर्ड है नकल माफिया हूं या नकल ची सब पर एक्शन की तयारी में माध्यमिक बोर्ड है साल 2023 की तरह ही इस बार भी माध्यमिक शुक्षा बोर्ड सक परीक्षा को लेकर अलर्ट मोड में है बोर्ट परिक्षा की तैयारी पूरी 75 जिलों में आयोजित होने वाली बोर्ट परिक्षा के लिए 8265 सेंटर्स बनाए गए हैं इस बार 55,25,308 परिक्षारती बोर्ड एक्जाम में शामिल हो रहे हैं परिक्षा के लिए 2,75,000 प्रवेक्षक न्यूक्त किये गए हैं नकल रोखने के लिए परिक्षकों को QR कोड दिया गया है युमेरिक कंप्योटराइस्ट आइकार्ट दिये गए हैं परिक्षक केंद्रों पर 8,265 सेंटिक मेजिस्ट्रेट तैनात रहेंगे परिक्षक को लेकर नकल माफियाओं के लिए माध्यमेक शिक्षा बोड ने चितावनी भी जारी की है जरा सी गड़बर पाये जाने पर रासुका लगाने की तयारी है सभी जनपदों की परिक्षक केंद्रों पर निगरानी के लिए लखनव में लाइफ मोनिटरिंग रूम और कमांड कंट्रोल सेंटर बनाया गया है परिक्षार्थियों और परिजनों की सहूलियत के लिए बोड ने शिकायत नमबर भी दिया है साथी सोशल मीडिया के माध्यम से भी परिक्षार्थियों परिजन शिकायत कर सकते है संभल से सुनील सिंग के साथ ब्यूर रिपोर्ट जी मीडिया बोड परिक्षार्थ नकल के आशंका को देखते हुए आजमगर है बलिया है आपको दाए बोड परिक्षार्थ से पहले परिक्षार्थियों के लिए कुछ एहम बाते भी हैं जो उन्हें ध्यान में रखी बेहत जरूरी है सभी परिक्षार्थी अपना एड्मिट कार्थ ले जाना ना भूले बिना हॉल टिकेट के परिक्षा केंदर पर एंट्री नहीं मिलेगी एड्मिट कार्थ पर दिये हुए वक्त के हिसाब से ही सैंटर पर रिपोर्ट भी करें देरी से पहुचने पर एंट्री नहीं मिलेगी तो एड्मिट कार्थ पर दिये गया वक्त के हिसाब से ही पहुचे परिक्षा किंदे में electronic item ले जाने पर ban है बहें stationary लेकर जाएं जिसकी इजाज़त है answer sheet में overwriting और cutting की इजाज़त नहीं होगी अगर ऐसा होता है तो उसका कोई अंक नहीं मिलेगा